आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर बिल्कुल शादियों वाले, जैसे शादी और पार्टियों में बनाया जाता है वैसे ही बनाएंगे। देख सकते हैं इसका कलर और कंसिस्टेंसी बिल्कुल मज़ेदार बनी है। खुशबू तो लाजवाब है जिससे पूरा घर महक उठा है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, डेफिनेटली वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा।
Hello foodies, welcome back to my channel और मैं हूं अंजू। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक छोटी सी घंटी आएगी उसको भी दबा के ऑल पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
मैंने यहाँ पे गैस पे चढ़ा दिया है एक पैन। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। आप यहाँ पे बटर या घी भी ले सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा करकल होने के बाद इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को हम यहाँ पे एक मिनट के लिए भूनेंगे। आप यहाँ पे चाहे तो गरम मसाले भी डाल के भून सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। एक बड़ा साइज का प्याज लेके इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया था। आप चाहे तो यहाँ पे प्याज का पेस्ट भी बना के ले सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, लगभग एक टेबलस्पून। फ्रेश लहसुन और अदरक को मैंने यहाँ पे दरदरा सा कूट के लिया है। तो यहाँ पे प्याज, लहसुन, अदरक डालने के बाद प्याज को हम अच्छे से मिलाएंगे। तो प्याज को हम सॉफ्ट और थोड़ा सा सुनहरा होने तक भूनेंगे। गैस का फ्लेम मध्यम आंच पे रख के इसे हम भूनेंगे, क्योंकि जितना अच्छा प्याज भुनेगा उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इनको हम एक से दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के पका लेते हैं। तो एक मिनट बाद देख सकते हैं प्याज हमारे बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पे प्याज को मिलाने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे गरम मसाले, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इस लाल मिर्च को आप हटा सकते हैं, इसे मैंने कलर के लिए लिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और लास्ट में जाएगा एक चम्मच गरम मसाला। अब इन मसालों को हम अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है, कम मसालों में ही इसे हम बनाएंगे। मसालों को मैंने यहाँ पे एक मिनट धीमे आंच पे भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर का पेस्ट। मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज का टमाटर का पेस्ट बना के लिया था। टमाटर के पेस्ट को डाल देते हैं इसमें। इस टमाटर के पेस्ट को हम मसालों में अच्छे से मिलाएंगे। इस टमाटर की ग्रेवी को हमें ड्राई होने तक पकाना है। जब तक ग्रेवी ड्राई ना हो जाए और तेल रिलीज कर दे तब तक हम इसे पकाएंगे। ढक्कन लगा देते हैं और दो से तीन मिनट बाद चेक करेंगे। ये देखिए टमाटर की जो ग्रेवी है वो बढ़िया से कुक हो चुकी है। इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए तेल अच्छे से रिलीज होने लगा है साइड से। आप चाहे तो यहाँ पे मिल्क पाउडर, खोया या दही यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा कप पानी। हमने जो टमाटर की ग्रेवी बना के रखी थी उस बर्तन में आधा कप पानी डाल के उसे इसमें डाल दे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे इस तरह से रब करते हुए ग्रेवी में डाल दें।
तो ये जो हमारा मसाला है वो बहुत ही टेस्टी सा तैयार है। अब हम यहाँ पे डालेंगे हरे मटर। ये मटर लगभग 200 ग्राम के आसपास है। यहाँ पे मैंने फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है। तो इनको हमने मसालों में डाल दिया है। मटर को मसालों में अच्छे से मिला लेंगे। इनको हम कम से कम लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तीन से चार मिनट बाद मटर हमारे 50 परसेंट पक के तैयार है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे स्वादानुसार नमक। नमक को भी मसालों में मिला दे। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम के आसपास पनीर लिया है। आप देख सकते हैं पनीर यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट है। होममेड पनीर ले तो यहाँ पे ज़्यादा अच्छा है। इस पनीर को मैंने घर पे बनाया है। पनीर की रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप यहाँ पे मार्केट से पनीर ले रहे हैं तो उसे आप 10 मिनट के लिए गुनगुने पानी में छोड़ दें, जिससे जो पनीर है वो बिल्कुल भी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। पनीर यहाँ पे मसालों में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे पानी। तो लगभग एक कप के आसपास मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी पतली पसंद हो तो आप दो कप पानी डाल सकते हैं। हम यहाँ पे शादियों वाले मटर पनीर बना रहे हैं तो इसे थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। इससे जो हमारे मटर है वो बढ़िया से कुक हो जाए और पनीर भी बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए। तो आइए पाँच मिनट बाद चेक करते हैं मटर पनीर हमारे कितने लाजवाब बने हैं। कलर तो देखिए कितना बढ़िया आया है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए डिलीशियस मटर पनीर बनके हमारे बिल्कुल तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट, खुशबूदार और कितने यमी लग रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आ गया ना मुंह में पानी। बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे छोटी मोटी पार्टी में घर में भी बना सकते हैं। डेफिनेटली आपको रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। इस तरह की और भी नई रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.